बहुत सारी टीमों का प्रदर्शन world cup 2023 में बिल्कुल भी अच्छा नहीं रहा। जैसे आप पाकिस्तान ले लीजिए, इंग्लैंड ले लीजिए, नीदरलैंड्स या फिर बांग्लादेश ले लीजिए। आपको बता दें कि पाकिस्तान cricket board में बहुत ज़्यादा हलचल दिखाई पड़ रही है। बाबर आजम जो कि पाकिस्तान के कप्तान हैं, उनकी कप्तानी पर भी बहुत ज़्यादा सवाल उठ रहे हैं। बाबर आजम की इंडिविजुअल परफॉर्मेंस भी सवालों के कटघरे में आकर खड़े हो गई है और कहीं ना कहीं ऐसे भी कयास लगाए जा रहे हैं कि हो सकता है कि वर्ल्ड कप के बाद बाबर आजम की कप्तानी उनसे छीन ली जाए, क्योंकि ऐसा माना जा रहा था कि सेमीफाइनल में पाकिस्तान की टीम जाएगी ही जाएगी, लेकिन अब जब न्यूजीलैंड ने श्रीलंका को हरा दिया है तो अब पाकिस्तान कहीं से भी नहीं जा सकती सेमीफाइनल में। वहीं bangladesh cricket board में भी बहुत ज़्यादा हलचल मच रही है। आपको बता दें कि जो bangladesh cricket board के बॉलिंग कोच हैं allan donald, जो कि साउथ अफ्रीकी पूर्व क्रिकेटर हैं, उन्होंने अपने पद से इस्तीफा देने के बारे में बोला है। कल आखिरी मुकाबला खेला जाएगा बांग्लादेश का और ऑस्ट्रेलिया का, और उसके बाद से फिर बांग्लादेश का जो कैंपेन है वो ख़त्म हो जाएगा वर्ल्ड कप में। आपको बता दें कि जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी उसमें ऐसा बोला गया है कि allan donald जो है उन्होंने ये घोषणा करी है, ऐलान किया है कि world cup 2023 के बाद जैसे ही वर्ल्ड कप खत्म होगा वैसे ही वो अपने पद से इस्तीफा दे देंगे। इसका रीज़न कहीं ना कहीं ये बताया जा रहा है कि बांग्लादेश की ख़राब परफॉर्मेंस, बहुत ही ख़राब परफॉर्मेंस करी है। पॉइंट्स टेबल पे आठवें नंबर पे है और आठ मुकाबलों में से सिर्फ और सिर्फ दो मुकाबलों में जीत हासिल कर सकी है और चार पॉइंट्स ही हैं बांग्लादेश के पास। तो ये बहुत ही ज़्यादा निराशाजनक परफॉर्मेंस है। जहां वर्ल्ड कप शुरू होने से पहले लोग कयास लगा रहे थे कि बांग्लादेश एक बहुत स्ट्रांग टीम बनकर उभरेगी, लेकिन वहीं बांग्लादेश बहुत ज़्यादा वीक टीम लगी। बॉलिंग, बैटिंग, फील्डिंग कुछ भी ऑन पॉइंट नज़र नहीं आया और कहीं ना कहीं इसी खराब प्रदर्शन की वजह से allan donald जो है वो इस्तीफा देंगे अपने पद से। आपको बता दें कि 2022 में allan donald ने ये पद संभाला था bangladesh cricket board के बॉलिंग कोच का। उसके बाद से तेज गेंदबाजी लाइनअप में काफ़ी ज़्यादा सुधार देखने को हमें मिला था बांग्लादेश के, लेकिन अब बहुत ज़्यादा दुखी हो चुके हैं allan donald, क्योंकि बहुत ही खराब प्रदर्शन रहा है बांग्लादेश का। इस वजह से उन्होंने फैसला किया है कि अब वो कंटिन्यू नहीं करेंगे bangladesh cricket board के एज अ बॉलिंग कोच के तौर पर वो कंटिन्यू नहीं करेंगे। आपको कैसी लगी खबर कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं और world cup 2023 की आपकी फेवरेट टीम कौन है ये भी कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें जरूर बताएं। साथ साथ Toofan Sports को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें।